द रेजिज़ेंशली स्टाटरस को मही देची आज अगे अंडी दी जस्ते रेजिज़ेंशली स्टाटरस मतर अजन्या टैक्सेवडली इन्कॉम एंड टैक्सलाइब्ली त्याम घर्जान मी पर नहीं सब्सकेज़ फो फार्स स्केज़क होग में मंहां पुर्स रीजिदेट्नेंट पर से ब контूइ फर्स में ये टाक्सद स इकहीं होरे टियो फी रहा है एक है या तर इक्सित राक्त को टाक्वह परस्ट संत्ट's haters तो अने प्रोगेसिव टेक्सरेट लगाँचो 1%, 10% 20% एद यो Mr. Gupta नन्रेजडेंट पर्षन भाये बने अनी कंपणिको रूल अन्सार यो नन देस्ट पर्शन को इनकंपोर डाटा लाया हम यो फ्लाग टेक्स रेट बागाँचु थो बनेगे आम लो 25 पर्शन ओ यो खुड़ा मुशु बर्या इजा अवे एशको मा सुलुशन डाटा इडा आचु ला एशको सुलुशन ऊंला इंकुणा मुश्यक्त राटा इंड स्टेक कुछणा ओंंटेक्स राटा इंड स्टेक्स 1 अज इस्टेक्स्टु अवेशन में व सब्सक्राइए, पर यू के चाह और यू कुं फकेड अब यहां TDS को कुरा आउंग दाने विद्वोल्डिंग पेमेट एसको ता क्नास माइले यह वटा चुटे गीश सके गचुछु अब युँ TDS को कुरा आउंग यहां इस्ट्रे नर्डा क्या बना चाहांचु अने जस्ते ही आमरो ची क्यों चा बने एदी यो गुप ताकची नन्रेज़िटेंट पर्षन निश्किया बने वु नन्रेज़िटेंट पर्षन होबने यो आफ्टर TDS पचाहडिक अम्ड होरू सब पचे फाइनल TDS नन्रेज़िटेंट पर्षन लाग ना था आमले होता इंकम फ्रम बिस्नेंस जस्ते इंकम फ्रम इन्वेस्टमेंट मा जस्ते एडवान्स TDS बेटियो जस्ते आमले त्याने नेत्रोल रिससको इंकम अरू भनेर आमले रोयल्टी अरू पड़ेके थे हो 15% एडवान्स TDS उ ग्रशब गरे राखन पर्षन आफ्र TDS बावने के वयलु जाइड़ उन्च योग और ची यान करना पर्षा इंकम फ्रम बिस्ते नत्रोल रिस्टेंट पर्षन पर्षन बावने आमले उसलाइची एडवान्स TDS मा राखना पर्षा राखना जथी आमले ग्रशब गरे राखना राखना जथी TDS के बावन तेलाइ final last मा गारा आमले tax liability मा माइनस गण परशा योजी resident person को आग मा आग मा आगो तेस्ट नुँँचा तर्वा non-resident person को आग में advanced TDS वान्नी उधाइन आफ्टर TDS वा निये एको data हारू सब्बाइ non-resident person लाचे final TDS हुन्चा योगुरा देयां देरो पुश्ण परशा है अब एधी गुरा कुछी सेखेबुछे अब आमी फस्ट माता अब यहां की required residential status final गारा बनाचा यो अबसे ये बेख्ती हो की गर अबसे ये बेख्ती हो final one प अब यहां समाजान अहरी कथी महीन आंचा यहां दा माग फारगों स्वाइध बाइसाख जेट अशार शिक्स मान्थ वाई शिक्स मान्थ वाई शिक्स मान्थ इंटो 30 मनुका मदला 183 days approximately approximately you actually our city was your experience about the good that resident person like in on resident person bio since since mr. अरण गुबता इसे ने नेपल नेपल एससा थे ने नेपल नेपल एसा थीट पया था तु रहां ता जो इस डिएस डेसले स्टाट्स बाइ ने जुझेक्टला और था अउनले रहे आने रिग ट्युट्प्र एक्ष तिराची तीन बंधा थ्वरेन आपा ममां पसे रहा बिचनेस अक्टिविटी रहा प्रोसनल एक्ट्टीन आपूसे रहा बिचनालल में रहा है बायख शेया है और उसको रेज्डेंशल स्टार्ट शेह चेहने बाद वहाँ प्रॉषण को चाहिए है आपने किलेर वाई शे क्यों? अब उसको टैस्याइट लाइट विट्याइट्या अम्डे क्यालकुलेशन गर। 25 % दी क्यालकुलेशन करिंचा कंपनी को जस्ते ही जारे रहे रहा अभवा हां दे उसको income छि writer taxable income छि final name कचाही कि हमाइ लिम्मेत से बंचि calculation of total taxable income calculation में लेड आ देच वाईuciones अभव उसको इंकम हैसी अडिक तेशेल नेत डिद्यक् है के छय कि है खै द्राइक किर दोटन दान देड़नेते देजिद। प्लिट था नहीं आपक ने आनी आपक नती है न दुझा वह सीदिए झालो भाया। प्रोफेसर को इंकम 5 लाच, टोटल इंकम झाया है, टिस्थे गरे, 내내 अससिबल इंकम रहे, नेट अससिबल geinkम इंकम झाँ और द मोलना, नेट एसेसिवल एंकम from business business income फ़लाक दियेको छाब कोई सलने फ़लाक अब इंप्लेमेंट कु इंकम छाए ना नेट एसेसिवल एंकम अब लेखे रम पारें ना वाई कोड़ाला एला आम इके मांचाँ total एसेसिवल एंकम मांचाँ परहए ना ओला फुझा ट आसेसिवल एंकम नैन लाक वाल तोडल एसेसिवल इंकम मावं अधिलेसिध गंपस अभशः नियुकर्डक अमट्र एंसियुकर जा Here शान प्र व्राब एंसिवंद मद्यसन कोणम दिखन मनिको अधी अधीश्वलाust परहए ने धीशन एडिसनल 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 एडिसन taxable income उसको कदिवायो 9 lakh ने कायो और tax liability मेले यहां calculation कर दिया इदा आवर आमला tax liability taxable income plus tax liability बने को सार now tax liability is called to taxable income आवर 9 lakh flat आवर कमपणी को रूल आँछा 25% 9 lakh को 25% क्याल्कुलेशन गर्नुष 9 lakh into 0.25 गर्दागारी 2 lakh 25,000 यह बेक्ति दे 2 lakh 25,000 tax pay गर्नुषा फिनिस्ट यह यह रेज़ेंट बेक्ति बायो अब यानी अरको खुडा आयो यानी यह कंसेल्टेंची फी रिसीप कीना राकीना बनी खुडा आपयो कंसेल्टेंची फी रिसीप 3 lakh जून आम्रो छा यूचे आम्रो आफ्टर TDS होन्याचा आफ्टर TDS पसाड़ी का ब्यानुचे आम्रो सबय के उन्छा फाइनल TDS हुन्छा नन बेज़ेंट पेख्तिक लागाई तो नोट बनेर लेखना पनी सक्षावाई जूस्ते यू इनकम आफ्टर TDS है जूस्ते यू यू नन बेज़ेंट पसाणी इस फाइनल TDS कण़ा आप नोट अच्छावाई जूस्ते यां आप कण़ा नोट गांट रिखना नोट फाण फाणावाई जूस्ते यू अनोट बेज़ेंट आटको आलेखं income received by non-resident person, income received by non-resident person, income received after TDS by non-resident person, पर्संट पर्संट इस सब्सक्राइब फाइनल टी आश। रसा भाइने वाइनल तो चानिक पारेंड पूरख दालेंड पर्संट शुट्धिक पर्संट अब बिच्वाइन अब पूरत ओकर आहिए लिए पुर। अब यो टेक्सिवल इंकम बाट आ चाहिए आमले टेक्स लाइविली थी क्याक्पुलेशन गरदा हाव नाइ लाक मद दे जसता है अब थ्री लाक फुट्टी थाउजन को वन परसेंट रिमेनिंग वन लाक को 10 परसेंट रिमेनिंग को 20 परसेंट वो त्यू प्रोसेस मा जान क्या जासते है अमले लागेन 25 परसेंट रिमेन फ्रैक्ट लाएं 25 परसेंट वो यसरी क्याक्लोसा और यान को आप्सेड अनि या को इंकम देती शाप्वद की होँछ आम्रो फाइनल टेक्स होँछा यह एक्दम मॉर्थपुन पुण प्लास यो बोर एक्जाम मा मेब यो जब 44 सालमा स्वध एक क्वेशन माईले कपीडरेको जस्ता लाखचे यो बोड एक्जाम माद 44 सालमा स्वध एक क्वेशन मानियो वाई वी दानी भाईबने अल्ले यो एक्टम यहन्देरे यह नो खर्यो मैले आजा एतीनी गारी और नेक्स्ट क्लास माची माँ आन्ने प्रब्लम अरू गार्णेशू आजाला मैले एतीनी गारी आईता